नमस्कार, मैं हूँ राजीव कुमार झा और आपको मैं आज सुबह सुबह जब आज फिर कुहासा फैला हुआ है, कुहासा थोड़ा कम है, लेकिन ठंड अभी भी है और ठंड का मौसम बिल्कुल खत्म नहीं हुआ है। ऐसे ही समय में मैं आपको एक कविता सुना रहा हूँ और इस कविता का शीर्षक है, जाड़े का मौसम। जाड़े के मौसम में सरसों के फूलों की बहार, सरसों के फूलों की बहार दूर दूर तक छाई है। पहाड़ की तलहटी में, पहाड़ की तलहटी में सरसों सरसों के खेत धूप में धूप में मुस्कुरा रहे हैं। कुहासे में सरसों के फूल खामोश दिखाई दे रहे हैं। थोड़ी ठंडी हवा बह रही है और पेड़ों की डालियाँ हिल रही हैं। ठंडी हवा ठंडी हवा हमारे मन मिजाज को ताजगी ताजगी से भर रही है। जाड़े का मौसम, जाड़े का मौसम खुशहाली को लेकर आया है। जाड़े का मौसम खुशहाली को लेकर आ रहा है। लोग अलाव जलाकर हाथ सेक रहे हैं। जाड़े का मौसम आया है, जाड़े का मौसम आया है। दोस्तों, मैं अपनी दूसरी कविता आपको सुना रहा हूँ और इस कविता का शीर्षक है सड़क के किनारे। सड़क के किनारे, सड़क के किनारे जाड़े के मौसम में खेत खलिहान खामोश दिखाई दे रहे हैं। जाड़े के मौसम में, जाड़े के मौसम में सड़कों पर गाड़ियों को चलाते लोग जितने चुप हैं उतने ही चौकन्ने हैं, जितने चुप हैं वे उतने ही चौकन्ने हैं। जाड़े के मौसम में कुहासे को देखने के लिए चिड़िया घोंसले के बाहर आकर डालियों पर बैठी है। सड़क के किनारे वह खेत खलिहानों में फुदक रही है। जाड़े के मौसम में, जाड़े के मौसम में हर आदमी हर आदमी सुख शांति की बातें सोचता हुआ चुप होता चला जा रहा है और धूप और धूप रास्ते में उसको बुला रही है। घर से बाहर, घर से बाहर, दोपहर में धूप, दोपहर में धूप सबके पास आएगी और सबकी खैरियत पूछती हुई उसके पास बैठ जाएगी। धूप घर की दालान पर आकर बैठ जाएगी, आँगन में उतर आएगी, धूप शहर के बाहर चली जाएगी, शाम के पास।